नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस मई शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने एक जून से अनलॉक की शुरुआत करने की योजना बनाई है। इसे मिनी अनलॉक नाम दिया गया है। इसमें बहुत ज़्यादा छूट नहीं मिलने वाली है। पहले फेज में बाजार में सीमित संख्या में दुकानें खोलने की मंजूरी मिलेगी। पहले राजस्थान में आठ जून तक लॉकडाउन लगाया गया था, लेकिन जहां कोरोना के मामले कम हैं वहां अनलॉक की शुरुआत की जा रही है। गृह विभाग इसकी गाइडलाइन तैयार कर रहा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इसे मंजूरी देंगे। माना जा रहा है कि अनलॉक के पहले फेज में किराना और खाद्य सामग्री, दूध, डेयरी जैसी दुकानों के खुलने का समय बढ़ना तय है। अभी किराना दुकानों के खुलने का समय सुबह छह से ग्यारह है, जिसे शाम के पाँच बजे तक बढ़ाया जा सकता है। अनलॉक में एक जिले से दूसरे जिले, एक शहर से दूसरे शहर और एक गांव से दूसरे गांव में आवागमन पर लगी रोक हट सकती है। निजी वाहनों को शर्तों के साथ अनुमति दी जा सकती है। गर्मी के सीजन को देखते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकानों को खोलने की मंजूरी मिल सकती है। स्वामी रामदेव के एलोपैथी पर दिए गए बयानों के विवाद के बीच राज्य सरकार ने पतंजलि प्रोडक्ट्स पर नजर टिका रखी है। शुक्रवार को अलवर के खैरथल कस्बे में स्थित पतंजलि तेल पैकेजिंग प्लांट पर प्रशासन के अधिकारी सैंपल लेने पहुंच गए। यहां से तेल के तीन सैंपल लिए गए। हालांकि अधिकारियों का कहना है कि ये रूटीन सैंपल एकत्र करने की प्रक्रिया है। जब भी किसी भी खाद्य पदार्थ में मिलावट की शिकायत आती है तो वे सैंपल लेकर उनकी जाँच कराते हैं। अब जांच में जो भी सामने आए उसमें अभी समय लगेगा। देश भर में कोविड के विपरीत हालातों के बीच लोगों की जान जाने और अस्पतालों में जबरदस्त भीड़भाड़ और मरीजों के हाहाकार के बीच सरहदी बाड़मेर से कोरोना काल में समर्पण से सेवा करने वालों को सबसे बड़ी सौगात मिली है। कोविड के विपरीत हालातों में चौबीसों घंटे अस्पताल की सफाई व्यवस्था में लगे 48 लोगों को सरकारी नौकरी का तोहफा दिया गया है। बाड़मेर जिला अस्पताल में 48 सफाई कर्मचारी कोविड के विपरीत हालातों में जी जान से जुटे हुए थे। चारों तरफ फैले संक्रमण और लोगों की मौतों के बीच पीपीई किट पहनकर इन सफाई कर्मचारियों ने समर्पण से अपने काम को अंजाम दिया। ताउते तूफान के गुजर जाने के बाद राजस्थान एक बार फिर भीषण गर्मी की चपेट में आ गया है। प्रदेश के कई इलाके सूरज की तपिश से तपने लगे हैं। भीषण लू का दौर शुरू हो चुका है। आसमान से आग बरसने लगी है। कई इलाकों में तापमान 45-46 डिग्री तक पहुंचने लग गया है। दिन तो दिन रात में भी लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिल पा रही है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में कई इलाकों में तापमान बढ़ोतरी के आसार जताए हैं। दिल्ली से अमेरिका जा रहे एयर इंडिया के प्लेन में चमगादड़ दिखने पर उसकी इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। एयर इंडिया की फ्लाइट ने शुक्रवार तड़के दो बजकर बीस मिनट पर दिल्ली से अमेरिका के नवार्क के लिए उड़ान भरी थी। टेक ऑफ के करीब 30 मिनट बाद पैसेंजर एरिया यानी कि केबिन में चमगादड़ दिखाई दिया। इसके बाद प्लेन को वापस दिल्ली लाया गया, जहां सुबह करीब तीन बजकर पचपन मिनट पर प्लेन की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई। इसके बाद वन विभाग के अमले ने उसमें से मरा हुआ चमगादड़ निकाला।
राजस्थान में वैक्सीन की जब से मांग बढ़ी है, तब से इसकी एक एक बूंद की कीमत नजर आने लगी है। पहले सात फीसदी तक डोज बर्बाद हो रही थी, अब बर्बाद होने के बजाय सरप्लस लोगों को डोज लग रही है। यानी जितने लोगों के लिए वैक्सीन यहाँ आ रही है, उससे ज़्यादा लोगों को डोज लगाई जा रही है। 18 से 44 के एज ग्रुप वालों में ऐसा ही देखने को मिला है। पिछले 27 दिन के अंदर राज्य में जितनी डोज सरकार को मिली, उसकी संख्या से तेरह हज़ार अस्सी की संख्या में ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लगा दी। दरअसल एक वॉयल में एक्स्ट्रा दवा होती है, जिसे बचाकर तेरह हज़ार से ज़्यादा लोगों का वैक्सीनेशन किया गया है। जीएसटी काउंसिल की तिरालीसवीं बैठक में केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि कोविड राहत आइटम्स के इंपोर्ट पर छूट देने का फैसला लिया गया है। इस छूट को 31 अक्टूबर 2021 तक बढ़ाए जाने का फैसला भी लिया जा रहा है। इसके अलावा ब्लैक फंगस की मेडिसिन के इंपोर्ट पर भी छूट बढ़ाई गई है। वित्त मंत्री ने कहा कि कोविड से जुड़ी राहत सामग्रियों पर टैक्स रियायतों और इनके आयात पर आईजीएसटी छूट को 31 अगस्त 2021 तक बढ़ा दिया गया है। बैठक से पहले ये उम्मीद जताई जा रही थी कि सरकार medical grade oxygen, oxygen concentrator machine, pulse oximeter और कोविड टेस्टिंग किट पर टैक्स दर 12 प्रतिशत से घटाकर 5 प्रतिशत कर सकती है, लेकिन भाजपा शासित राज्यों के कई वित्त मंत्रियों ने इस पर सहमति नहीं जताई। कोविड के कारण चल रहे लॉकडाउन के बीच प्रदेश का शिक्षा विभाग शिक्षा अधिकारियों की पदोन्नति की तैयारी कर रहा है। निदेशालय बीकानेर सहित विभाग के कार्यालय 10 फीसदी स्टाफ के साथ खुलने शुरू हो चुके हैं और निदेशालय ने शिक्षा ग्रुप टू ने 1 अप्रैल 2021 को कार्यरत पाँच संयुक्त निदेशक, सैंतीस उपनिदेशक और एक सौ सतासी जिला शिक्षा अधिकारियों की अंतरिम वरिष्ठता सूची जारी की है। सूची शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। सूची में यदि किसी को कोई आपत्ति है तो 4 जून 2021 तक आपत्ति दर्ज करवा सकेंगे। कोविड के कारण शिक्षण संस्थाएं बंद हैं। न केवल स्कूल बल्कि कॉलेज और विश्वविद्यालय के स्टूडेंट्स की पढ़ाई ऑनलाइन चल रही है। परीक्षाएं आयोजित नहीं हो पाई हैं। ऐसे में विद्यार्थी अपने करियर को लेकर मानसिक तनाव में हैं। विद्यार्थियों पर इस तनाव का विपरीत असर नहीं पड़े, इसे ध्यान में रखते हुए अब यूजीसी आगे आया है और यूजीसी ने शिक्षण संस्थानों को इस संबंध में उचित कदम उठाने के निर्देश देते हुए एक सर्कुलर जारी किया है, जिसमें यूजीसी से कहा गया है कि वो अपने स्तर पर इसके लिए कार्य करें, हेल्प डेस्क बनाएं, साथ ही एक टास्क फोर्स का गठन किया जाए जिससे विद्यार्थियों के मानसिक तनाव को दूर किया जा सके। वो स्टूडेंट और उनके परिवार के साथ संपर्क बनाएं। ऊर्जा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने जयपुर, जोधपुर और अजमेर डिस्कॉम के तहत कार्यरत डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंचाइजी के कार्यों की विद्युत भवन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित बैठक में समीक्षा की। बैठक में ऊर्जा मंत्री बी डी कल्ला ने वर्तमान में कोटा, भरतपुर, बीकानेर और अजमेर में कार्यरत डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंचाइजी के मामलों एवं कार्यों के दौरान आ रही समस्याओं और चुनौतियों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हुए निर्देश दिए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।